Hello friends, welcome back to my channel, जहाँ पर बातें करते हैं हम ऑल इन टॉपिक पर। तो गाइस, गोपाष्टमी आ रही है और गोपाष्टमी पर गौ माता का आपको किस तरीके से पूजन करना है और घर में ही आप किस तरीके से गौ माता का पूजन कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने अपनी गौ माता को लिया है। यहाँ पर आप जो पीतल का विग्रह होता है गौ माता का वो भी ले सकते हैं, मार्बल जो गौ माता है वो भी ले सकते हैं और जो रियल आपके पास गौ माता जी हैं तो उनका भी पूजन आप ज़रूर करिएगा। तो यहाँ पर पानी के अंदर मैंने हल्दी डालकर गौ माता को स्नान कराया है और उसके बाद मैं यहाँ पर गौ माता को सादे जल से स्नान करा रही हूँ, गंगा जल डाल करके। और गौ माता का स्नान हो चुका है और अच्छे से गौ माता को यहाँ पर मैं पूछ दूँगी। पूछने के बाद तो यहाँ पर गौ माता को मैं अच्छे से पूछ रही हूँ। और गौ माता का पूजन भी इसी तरीके से किया जाता है जिस तरीके से हम भगवान जी का पूजन करते हैं, क्योंकि गौ माता भी भगवान के ही रूप में मानी जाती है। और यहाँ पर मैंने एक चौकी लगाई हुई है, चौकी के ऊपर मैंने लाल कलर का कपड़ा बिछाया हुआ है, उसके ऊपर मैंने एक और कपड़ा बिछाया हुआ है, साथ में वहाँ पर मैंने चावल की डेरी लगाई है जिसके ऊपर मैंने गणपति जी महाराज को बैठाया है सुपारी के रूप में। और यहाँ पर मैंने अपनी जो गौ माता है उनको भी विराजमान कर दिया है। साथ में ये देखिए जो मेरे बाल गोपाल जी हैं, मेरे लड्डू गोपाल जी हैं, उनको भी मैंने यहीं पर बैठा लिया है। आप भी अगर आपके पास गोपाल जी हैं तो आप जब गौ माता की पूजा करें तो गोपाल जी को भी चौकी पर बैठाएं। और यहाँ पर मैं गंगा जल से आचमन कर रही हूँ। गणपति जी महाराज का सबसे पहले किया जाता है, कोई भी पूजा हो या कोई भी हवन यज्ञ, कितनी भी बड़ी पूजा हो, सबसे पहले सबसे प्रथम गणपति जी महाराज को याद किया जाता है। और यहाँ पर मैंने इनको स्नान भी करा दिया है। साथ में यहाँ पर इनको कर रही हूँ तिलक। गौ माता को भी मैंने यहाँ पर अच्छे से तिलक कर दिया है और साथ ही बाल गोपाल जी भी हैं, उनको भी मैं यहाँ पर अच्छे से तिलक कर दूँगी। तो जब भी आप यहाँ पर गौ माता का पूजन करें तो कान्हा जी को ज़रूर बैठाएं। और गाइस, ये कहा जाता है कि आज के दिन यानी कि गोपा अष्टमी के दिन ही जो सबसे पहले गायें चराने के लिए कान्हा जी का, जो कान्हा जी ने गाय को चराया था, तो वो दिन गोपाष्टमी ही कहलाई जाती है। आज के दिन ही जो कान्हा जी ने गौ माता को चराया था। और यहाँ पर मैं गौ माता और गणपति जी महाराज और ठाकुर जी को पुष्प अर्पित कर रही हूँ। जिस तरीके से भी पूजा की जाती है सारी विधि विधान से मैं इसी तरीके से गौ माता की पूजा कर रही हूँ। अगर आपको रियल गाय मिल जाती है तो उससे अच्छी बात क्या है। और यहाँ पर कलावा रूपी वस्त्र अर्पण कर रही हूँ गणपति जी महाराज को और गौ माता को और साथ में अपने गोपाल जी को भी।
क्योंकि माना जाता है कि जो गौ माता की पूजा करते हैं, उनके सभी कष्ट दूर होते हैं। और यहाँ पर मैंने यहाँ पर रियल घास ली है। गौ माता को उसका मैं यहाँ पर भोग लगा दूँगी, यानी कि गौ माता को घास का भोग ज़रूर लगाया जाता है और आप भी ज़रूर लगाइएगा। ऋतु अनुसार आप कोई भी फल यहाँ पर ले सकते हैं, जो ऋतु के अनुसार फल है भोग के लिए। तो मैंने यहाँ पर केला और सेब लिया है। आप जो भी आपके पास हो, आप वो अर्पित कर दीजिए। और गौ माता के ऊपर आपको वस्त्र ज़रूर अर्पण करना है, यानी कि या तो फिर आप पीले कलर का वस्त्र ले लें या फिर आप कोई भी चुनरी ले सकते हैं गौ माता को उड़ाने के लिए। और जो वस्त्र का आपको ज़रूर वस्त्र गौ माता पर चढ़ाना ही है, क्योंकि वस्त्र माता को ज़रूर ही चढ़ाया जाता है गोपाष्टमी पे। और यहाँ पर मैंने गौ माता का श्रृंगार भी लिया है, क्योंकि गौ माता हमारी पूजनीय है और देवी देवताओं में आती हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो कन्हैया है, उनको गौ माता बहुत ज़्यादा प्रिय है। और यहाँ पर मैंने भोग के लिए मिष्ठान लिया है। आप यहाँ पर माखन मिश्री ले सकते हैं, पताशे ले सकते हैं, वो आपकी पूरी चॉइस है कि आप यहाँ पर क्या ले रहे हैं। और यहाँ पर मैंने एक छोटी सी प्लेट ली है जो कि मेरे दिए की है और उसके अंदर मैंने स्वास्तिक बनाया हुआ है। स्वास्तिक के साथ यहाँ पर मैंने चावल लिए हैं। चावल के ऊपर मैं यहाँ पर दीपक रख दूँगी और यहाँ पर जोत को जला लूँगी। तो गाइज़ हो सके तो अगर आपके यहाँ पर गौ माता है तो आप जो रियल गौ माता की पूजा ज़रूर करिएगा। और अगर आपके यहाँ पर गौ माता नहीं है तो आप इसी तरीके से जो बाल गोपाल जी की गौ माता होती हैं, आपके मंदिर में होती है, आप इसी तरीके से गौ माता की पूजा कर सकते हैं। हो सके तो जो गौशाला होती हैं, गौशाला में आप गौ माता के लिए हरा घास ज़रूर लेके जाएँ, उनको घास ज़रूर खिलाएँ। बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है और गोपाष्टमी के दिन गौ माता की पूजा करने से सभी कष्ट दूर होते हैं, आपकी मनोकामना पूर्ण होती है और यहाँ पर मेरी पूजा हो चुकी है। साथ में अब कर रही हूँ मैं यहाँ पर आरती। तो आरती आप गौ माता की करिए, गणपति जी महाराज की करिए और जो बाल गोपाल जी हैं उनकी भी करिए। अगर आपके पास बाल गोपाल जी नहीं है तो आप यहाँ पर विष्णु भगवान जी की भी प्रतिमा लगा सकते हैं या फिर आप कृष्ण भगवान जी की जो प्रतिमा आती है वो भी लगा सकते हैं। अगर आपके पास गोपाल जी हैं तो वो भी आप यहाँ पर बैठा सकते हैं। और मिष्ठान में यहाँ पर मैं गौ माता को लड्डू का भोग लगा रही हूँ।
क्योंकि गौ माता बहुत पूजनीय होती है और गौ माता की पूजा तो सर्वश्रेष्ठ मानी जाती है, इसलिए गोपाष्टमी के दिन गौ माता की पूजा आप ज़रूर करिएगा। अगर आपको रियल गाय नहीं मिलती है तो आप घर में जो गौ माता हैं उनका पूजन ज़रूर करिएगा। तो यहाँ पर मेरा अच्छे से पूजा हो चुकी है। मैंने गौ माता जी को और गणपति जी महाराज को भी भोग लगा दिया है, क्योंकि गणपति जो महाराज हैं उनको तो लड्डू बहुत पसंद है। तो यहाँ पर सब का भोग लग चुका है, मेरी पूजा अच्छे से हो चुकी है और मैंने बहुत ही आसान तरीके से आपको बताने की कोशिश कर, की है गाइज़। आप बहुत आसान तरीके से गौ माता की पूजा घर में कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और आगे भी आप मुझे पूजा से रिलेटेड या फिर किसी चीज़ से रिलेटेड क्वेश्चन कर सकते।